आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, GST में हो रहा है अन्याय और हमारा काम है उस अन्याय के खिलाफ आवाज उठाना। बहुत तरह का अन्याय डिपार्टमेंट GST में कर रहा है क्लाइंट के ऊपर। एक हमारे पास रिसेंट केस आया है GST रजिस्ट्रेशन सस्पेंड का, तो मैं आपसे डिस्कस करूंगा वो केस और आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि क्या ये अन्याय हो रहा है या नहीं, और अगर ऐसा अन्याय हो रहा है तो हमें करना क्या चाहिए इस केसेस में। तो हमारे पास केस है 7 जनवरी 2021 का। 7 जनवरी 2021 को हमारे किसी मेंबर को ये नोटिस आया कि भाई हम तुम्हारा registration cancel कर देंगे। तो यहां पर इस बात को ध्यान रखो, जो ये नोटिस आया ये आया रूल 22(1 के अंदर, और जो नया सब रूल आया है सब रूल 2A of rule 21A के अंदर। अब यहां पर सबसे बड़ी दिक्कत है कि हमारे क्लाइंट के केस में पहली बात ये वाली चीज तो थी ही नहीं, हमारे क्लाइंट ने रिटर्न फाइल नहीं करी थी तो उसे ये नोटिस भेज दिया गया और नोटिस में क्या लिखा गया कि भाई show cause notice for cancellation of registration, आपने रिटर्न ने फाइल नहीं करी है तो हम आपका registration cancel करते हैं। नोटिस की मजेदार बात समझिएगा कि 7 जनवरी को ये हमें नोटिस भेजते हैं और हमें ये कहते हैं you are you are hereby direct to appear before the undersigned 31 दिसंबर 2020। मतलब कि 7 जनवरी 2021 को नोटिस आएगा और हमें उससे 7 दिन पहले पास्ट में जाकर 31 दिसंबर को उनके ऑफिस में प्रेजेंट होना था। कितनी गलत बात, ये हमसे ऐसा उम्मीद करते हैं। पहले जब आप ये नोटिस भेज रहे हो तो इसे समझ तो लो, यहां पर नीचे जब आप साइन करते हो तो साइन करने से पहले देख तो लो नोटिस में हमने क्या डाला है। अगर ये बाय डिफॉल्ट है तो ये गलत है, आप इसे बिल्कुल ठीक करो। फिर साथ में क्या करते हैं, ये 7 जनवरी से ही हमारा जो रजिस्ट्रेशन है उसे सस्पेंड कर देते हैं। भाई इन्होंने सस्पेंड करने का अपना अधिकार मान लिया। अब सस्पेंड जैसे ही इन्होंने कर दिया तो हमारा तो पूरा बिजनेस ठप, ना हम GSTR-1 भर सकते, ना 3 भी भर सकते, ना सेल कर सकते, सारी दिक्कतें आ गई हमारे बिजनेस को। अब इन्होंने सस्पेंड कर दिया, चलो भाई हमने सोचा कि भाई ये सस्पेंड अब इन्होंने करा है तो अब हम सारे कंप्लायंसेस को पूरा करके हमने अपनी सारी रिटर्न ने विद लेट फीस फाइन जो भी था वो हमने जमा कर दी। और जमा करने के बाद हमने 11 जनवरी को ही विद इन चार दिन, चार दिनों के अंदर ही हमने अपना रिप्लाई, अपनी क्लैरिफिकेशन जो थी हमने दे दी। अब उसके बाद साहब बैठे हुए हैं पेंडिंग फॉर ऑर्डर।
और ये असाइन हो चुका है सेंटर को पेंडिंग फॉर ऑर्डर। और कितने दिनों से पेंडिंग है भैया ये? 11 जनवरी से लेकर 11 फरवरी हो गई, 11 मार्च हो गई। तो सारा टाइम क्लाइंट के लिए, आपके लिए कुछ नहीं डिपार्टमेंट। आप अपने काम में बिजी रहो और क्लाइंट को ऐसे परेशान करते रहो, क्या ये बात ठीक है क्या? मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ, मेरे हिसाब से बिल्कुल गलत है। आपको अगर किसी का रजिस्ट्रेशन सस्पेंड करना है, किसी का registration cancel करना है, तो जो गवर्नमेंट ने एसओपी जारी की है आप उसे फॉलो करोगे या नहीं? ये जो एसओपी आई थी हमने अपनी मार्च 21 के एडिशन में दी, इस एसओपी को आपने फॉलो नहीं करा, आपको यहां पर एक्शन लेना था। आपके सुओ मोटो कैंसिलेशन प्रोसीडिंग के अंदर ये एप्लीकेशन दिखाई गई होगी, तो आप इस पर एक्शन लेते या तो ऑर्डर पास करते। अगर आप यहां पर ऑर्डर पास कर दोगे कि भाई हम आपका registration cancel करते हैं तो हम रिवोकेशन फाइल कर लेंगे, या आप हमारे इसे अप्रूव कर दो, तो कुछ तो करो। आप तो बिल्कुल फाइल दबाकर बैठ गए, इसमें कोई एक्शन ही नहीं ले रहे। अब यहां पर क्लाइंट का बिजनेस हैम्पर हो रहा है, तो ये बहुत गलत बात है डिपार्टमेंट की। जिस भी डिपार्टमेंट ने ये चीज करा है ये बिल्कुल अन्याय है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि ये अन्याय है या नहीं। इस पर गवर्नमेंट को भी, हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री को भी संज्ञान लेना चाहिए कि ऑफिसर किसी भी बिजनेस को ऐसे हैम्पर ना करे। उसके लिए एक टाइम लिमिट सेट हो कि भाई जो आपके पास पेंडिंग एप्लीकेशंस पड़ी हैं या तो ऑर्डर पास करे, हम ये नहीं कह रहे अप्रूव करे, अरे रिजेक्ट करो, रिवोकेशन के लिए अप्लाई करेंगे, अपील के लिए अप्लाई करेंगे, कुछ तो करेंगे। आपने सिंपल नोटिस दे दिया, जबकि ये नोटिस भी आधा अधूरा दिया, ये नोटिस भी गलत है। आपने इसके अंदर ये वाला केस लिया जो कि हमारे क्लाइंट में एप्लीकेबल होता ही नहीं है। तो ऐसे केस में आपको करना क्या है, तो आज एक ये नया टर्म मैं आपको देता हूं, एक नया टर्म है CP gram. सर ये CP gram क्या है भैया? अगर कोई ऑफिसर आपको ऐसे परेशान करता है और आपकी बात नहीं मानता, यहां पर आप समझो, पहले तो आप डिपार्टमेंट में जाओ और उन्हें बोलो कि भैया हमारी एप्लीकेशन पेंडिंग पड़ी हुई है, आप इस पे एक्शन ले लो। लेकिन अगर वो नहीं मानता, आपको ज्यादा परेशान करता है, तो CP gram एक साइट है। CP gram किस तरह की साइट है, आप यहां पर किसी भी GST ऑफिसर की, किसी भी इनकम टैक्स ऑफिसर की कंप्लेंट कर सकते हो CP gram के अंदर जाकर। तो ये CP gram का पोर्टल है, यहां पर आप अपनी जो है कोई भी कंप्लेंट लॉन्च कर सकते हो। ये पब्लिक ग्रीवेंसेस के लिए गवर्नमेंट ने पोर्टल बनाया है। तो CP gram में जाकर अपने आप को रजिस्टर कर लो और यहां पर जो भी आपकी कंप्लेंट्स है वो बता दो कि भैया ऐसे ऐसे हमने क्लैरिफिकेशन दे रखी है, लेकिन हमारी क्लैरिफिकेशन पे अभी तक कोई भी जवाब नहीं आया है, हमारे को बिजनेस करने में दिक्कत आ रही है। ये सारी चीज इन्हें बता दो, पूरा केस यहाँ पर स्टडी करके दे दो इन्हें कि हमने 11 जनवरी को ही रिप्लाई कर दिया था, लेकिन उसके बाद इन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया।
इस वजह से ना तो अब हम अपनी रिटर्न फाइल कर पा रहे हो, ना ही हम अपना बिजनेस कर पा रहे हैं, हमारा रजिस्ट्रेशन सस्पेंड कर रखा है। तो आप CP GRAM में इसकी मदद ले सकते हो। CP GRAM करने से पहले एक बार अपने GST ऑफिसर से मिल लेना, उन्हें बोल देना कि हमने रिप्लाई दे दिया भैया इस पर कुछ एक्शन लो। तो अगर आपको भी ऐसा कोई नोटिस आया है तो आप हमें भेज सकते हैं, हम उसके ऊपर भी वीडियो बनाएंगे। और आपको ये पता ही होगा कि भैया जो भी हम वीडियो आपको बना रहे हैं आपकी नॉलेज के लिए बना रहे हैं, क्योंकि हमने ये कोशिश करी है कि GST के अंदर आप सब लोग अच्छे से अपने आप को ट्रेंड कर लें। इसी कोशिश में हमने दिल्ली एनसीआर में फेस टू फेस बैच शुरू करा है, जिसमें हम डेढ़ सौ घंटे के अंदर ये रूल्स और सेक्शन पढ़ाते हैं, जिससे आप अपनी रिटर्न्स तो टाइम टू टाइम फाइल कर ही पाओ, लेकिन अगर इस तरह के कोई नोटिस आते हैं उसका रिप्लाई भी आप दे पाओ। इसी कोशिश में हम आपको अपनी मैगजीन प्रोवाइड करते हैं। मैगजीन तो मार्च की सबको मिली गई होगी ना, तो मार्च की मैगजीन का आप हमें रिव्यू बताओ कि आपको कैसी लगी हमारी मार्च की मैगजीन। उसके अंदर हमने ये एसओपी दी है और यही डिपार्टमेंट के पास ले जाना कि भैया ये एसओपी आप फॉलो क्यों नहीं कर रहे। तो ये हमारा बैच स्टार्ट हो रखा है, तो अगर किसी को अभी भी इसमें एडमिशन लेना है तो वो एडमिशन ले सकता है। जो व्यक्ति दूर से है तो वो डेढ़ सौ घंटे का ये कोर्स हमारी पेन ड्राइव के माध्यम से ले सकता है, पेन ड्राइव या गूगल ड्राइव के माध्यम से ले सकता है। डेढ़ सौ घंटे में क्या कराते हैं हम, पूरा कंटेंट कराते हैं जिसमें एक्ट भी होता है, रूल्स भी होता है, और आप जो ये नोटिसेस वगैरह आते हैं इनका सबका रिप्लाई आसानी से दे सकते हैं। अगर आपको मैगजीन लेनी है, पेड मेंबरशिप लेनी है या कोर्स लेना है तो आप इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। और आपने हमारा KJ Classes का ऐप तो डाउनलोड कर ही लिया होगा, उस ऐप के अंदर हमने छोटे-छोटे कोर्स बनाए हैं, टैली का, बीजी का, अपील का, कई सारे कोर्सेज उस ऐप के अंदर है। तो अगर आपको छोटे-मोटे कोर्स परचेज करने हैं तो आप उस ऐप के माध्यम से भी हमारे कोर्स परचेज कर सकते हैं। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। हाँ जी, इकतीस मार्च लास्ट डेट है नाइन और नाइन सी की, इसका भी ऐप पर कोर्स है और इसकी स्पेशल पेन ड्राइव भी है। अगर आपको वो लेना है तो आप वो भी परचेज कर सकते हैं। मैगजीन आपको मार्च की कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताइएगा वीडियो कैसी लगी। और अगर मैगजीन की फ्री सैंपल कॉपी चाहिए तो हम आपको फ्री सैंपल कॉपी भी दे देंगे, जो कि हमारा जुलाई मंथ का एडिशन है, वो हम आपको फ्री में प्रोवाइड कर देंगे। इस नंबर पे व्हाट्सएप करके आप वो ले सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.